दोस्तों, क्या आपने कभी टोकरी के आकार की building देखी है? और क्या आपने कभी केतली के आकार की building देखी है? और तो और क्या आपने कभी ऐसे उल्टे घर को देखा है जिस घर का ऊपर का हिस्सा नीचे की तरफ और नीचे का हिस्सा आसमान की तरफ होता है? Hello guys, welcome to my channel. दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में मोस्ट यूनिक buildings के बारे में बताऊंगी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Number first, upside down house. दोस्तों, ये ओलंबिया में स्थित एक ऐसा घर है जिसे देखने के बाद आपका दिमाग घूम जाएगा। जैसा ये घर बाहर देखने में है वैसा ही अंदर से भी है। मतलब बाहर से देखने में इसका ऊपर का हिस्सा नीचे की तरफ और नीचे का हिस्सा आसमान की तरफ है। ऐसा ही सेम जब आप इस घर में एंटर होंगे, इस घर में अंदर की सारी चीजें उल्टी हैं। जैसे घर में बिस्तर, किचन और स्टेयर्स भी आपको उल्टी ही दिखाई देंगी। इस घर के मालिक का कहना था कि जब भी कभी दुनिया में कोई प्राकृतिक आपदा आएगी या फिर अर्थक्वेक आएगा, तब एक लकड़ी का घर उल्टा होने के बाद कुछ ऐसा ही दिखाई देगा। इसलिए उन्होंने इस घर को बनवाया था कि लोग समझ सकें कि उल्टा होने के बाद घर कैसा दिखाई देगा। Number second, the basket building. इस building को देखकर आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये तो एक टोकरी है, लेकिन ये टोकरी के आकार जैसे building बनी हुई है। ये विशाल जैसी दिखने वाली the basket building एक लाख अस्सी हजार स्क्वायर फीट में बनी हुई है और ये दो साल में बनकर तैयार हुई थी और इसको बनाने में लगभग एक सौ अट्ठावन करोड़ का खर्चा आया था। वैसे ये building the Longaberger company का हेडक्वार्टर है जो न्यूयॉर्क में है। ये कंपनी बास्केट बनाने का काम करती है। सेवन फ्लोर की इस building को नाइनटीन नाइंटी सेवन में खोला गया था और ये building आज दुनिया भर में फेमस है। Number third, Meaton tea museum. दोस्तों, ये केतली के आकार की building चाइना के फ्यूजन सिटी में है, जिसे दो हज़ार में बनाना स्टार्ट किया गया और दो हज़ार दो में बनकर कंप्लीट हो गई। ये building देखने में बिल्कुल चाय की केतली की तरह लगती है। इस building के अंदर एक म्यूजियम है जहां पर चाय की बहुत सारी वैरायटीज रखी हुई हैं और लोग इस building में घूमने के लिए और इस building को देखने के लिए हजारों की तादाद में आते हैं। Number fourth, copper coin building. ये building चाइना के गुदानसू सिटी में स्थित है। दोस्तों, आपने इससे पहले कोई भी building का डिजाइन ऐसा नहीं देखा होगा। ये बिल्कुल गोल शेप में डिजाइन किया गया है और साथ ही इसे देखने में ऐसा लगता है मानो कोई कॉइन हो, इसलिए इस building का नाम कॉइन building रखा गया।
ये building आपको देखने में जितनी छोटी लग रही है ये उतनी छोटी है नहीं, क्योंकि इस building में तैंतीस फ्लोर है और इस building में बहुत सारे छोटे-छोटे अपार्टमेंट्स बनाए गए हैं। Number fifth, sliding house. दोस्तों, स्लाइडिंग हाउस सुनकर आप ऐसा मत समझ लेना कि इस घर को उठाकर दूसरी जगह ले जाया जाता है या फिर स्लाइड करके इस घर को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सकता है। इस घर का स्लाइडिंग हाउस नेम इसलिए रखा गया क्योंकि इस घर के छत को आप स्लाइड कर सकते हैं। मतलब दिन के समय अगर आपको धूप की जरूरत है तो आप इस घर के छत को स्लाइड कर सकते हैं और धूप अंदर ला सकते हैं। स्लाइडिंग हाउस इंग्लैंड के सुफोक में स्थित है। दोस्तों, आपको इन सभी अनयूजुअल building में से सबसे best building कौन सी लगी और वो कौन सी building थी जिसे आपने पहले कभी देखा हुआ था या उसके बारे में आप पहले से जानते थे, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।